अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आयशा बना रही है दाल bafle. दाल bafle के लिए दाल ली है, इसे मैंने धो लिया है। सबसे पहले हम दाल को प्रेशर कुक करेंगे। कुकर में डेढ़ गिलास पानी लेंगे, आधा गिलास दाल ली है। दाल को हम इस प्रेशर कुकर में डाल देंगे। दाल को पहले अच्छे से धो के रख लेना। अगर हम दाल को आधा घंटा पहले धो लें तो दाल जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट मिक्स करेंगे। थोड़ी सी मूंगफली, एक प्याज लेंगे, प्याज को फाइन चॉप किया है। थोड़ा सा लेंगे हम मेथी दाना, सौंफ और जीरा। टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे मिर्ची, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, इसे भी मिक्स कर देंगे। अब डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। थोड़ा सा हम घी लेंगे, घर का बना हुआ घी लिया है। जब भी दाल बनाएं दाल में थोड़ा सा घी डाल दें, दाल इससे बहुत जल्दी गल जाएगी। तो ये ट्रिक आप ज़रूर अपनाएं। अब हम मीडियम फ्लेम पर तीन सीटी ले लेंगे। तीन सीटी में इंशाल्लाह हमारी दाल बहुत अच्छे से गल जाएगी। तीन सीटी हो गई है, इसका प्रेशर खुद से रिलीज़ होने देंगे। हम देख रहे हैं माशाल्लाह हमारी दाल बहुत अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसमें पानी मिक्स करेंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं लेना है, बहुत पतली दाल भी अच्छी नहीं लगती है और बहुत गाढ़ी दाल भी अच्छी नहीं लगती है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर देखें। पानी मिक्स करने के बाद हम इस दाल को अच्छे से गर्म होने के लिए रख देंगे। दाल को हमें अच्छे से बॉईल करना है। दाल जब तक बॉईल हो रही है हम bafle का आटा तैयार कर लेंगे। ये मैंने आटा लिया है, गेहूं का आटा लिया है। bafle का आटा थोड़ा सा दरदरा होता है, मोटे आटे के bafle ज़्यादा अच्छे बनते हैं। ये मैंने रोटी बनाते हैं वही आटा लिया है, तो इसलिए हम इस आटे में थोड़ी सी सूजी मिक्स करेंगे। सूजी या मक्का का आटा जो भी हो हम मिक्स कर सकते हैं। अगर चार कटोरी आटा है तो हमें आधा कटोरी सूजी या आधा कटोरी हमें मक्का का आटा लेना है। थोड़ी सी मैं सौंफ ले रही हूँ, जीरा और काली मिर्ची। इन तीनों को मिक्स करके हम दरदरा पाउडर बना लेंगे। हमने दरदरा पाउडर बना लिया है, इसे भी हम आटे में मिक्स करेंगे। बहुत ही टेस्टी बनते bafle. अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ नमक। नमक थोड़ा हमें अच्छा लेना है। नमक डालने के बाद हम इसमें डाल रहे हैं बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है। हमें इन सबको अच्छे से मिक्स करना है।
मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लग रही है कमेंट्स करना न भूलें। मुझे आपके कमेंट्स का बेसब्री से इंतज़ार रहता है। अगर आपने कभी Dal Bafle नहीं खाए हैं तो आप ये ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छे लगते हैं। सारे मसाले अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं थोड़ा सा कुकिंग ऑयल। अगर हमारा आटा आधा किलो है तो हमें 50 एम एल कुकिंग ऑयल लेना है। ऑयल की जगह हम घी भी ले सकते हैं। ऑयल या घी मिक्स करने से हमारे बाफले बहुत Soft Soft बनेंगे। काफ़ी सारे लोग बाफले सिर्फ इसलिए नहीं बनाते कि उनके हाथ बाफले कड़क बनते हैं। आप इस तरीके से बाफले बनाएं, बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं थोड़ी सी हल्दी। हल्दी को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। देख रहे हैं माशाल्लाह हमारी दाल बहुत अच्छे से बॉईल हो चुकी है। तड़का हम बाद में लगाएंगे, पहले हम बाफले का आटा तैयार कर लेंगे। अब मैं आटे में मिक्स कर रही हूँ एक कटोरी खट्टा दही। दही मिक्स करने से हमारे बाफले बहुत फूले फूले बनेंगे और बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट रहेंगे। तो दही आप ज़रूर मिक्स करें। अभी हमें पानी नहीं डालना है, बिना पानी डाले ही हमें सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करनी है। सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम टाइट डो तैयार करेंगे। बाफले का आटा हमेशा ही हमें टाइट रखना चाहिए। जितना अच्छा हमारा आटा रहेगा इंशाल्लाह उतने अच्छे बाफले बनेंगे। तो ध्यान रहे पानी ज़्यादा नहीं डालें, एक साथ पानी नहीं लेना है, थोड़ा थोड़ा पानी लेना है। आटा हमें बहुत अच्छे से गूंधना है। जितना अच्छा हम आटा गूंदेंगे इंशाल्लाह हमारे बाफले उतने खस्ता बनेंगे। लगभग हमें चार से पाँच मिनट तक अब इस आटे को गूंधना है। हमारा आटा लगभग लगभग तैयार हो चुका है। आपको दिख रहा होगा कितना टाइट आटा है। अब हम इस आटे को डिवाइड कर देंगे। जितने बड़े हमने बाफले बनाना है उस हिसाब से हम इस आटे को डिवाइड कर देंगे। ये मैंने आटा डिवाइड कर दिया है। बड़े बाफले भी बना सकते हैं, छोटे भी बना सकते हैं। ये मैंने एक छोटी सी बॉल ली है, इसकी पतली सी रोटी बेलेंगे। ये मैंने रोटी बेली है। अब इस रोटी पर हम ऑयल लगा देंगे। ऑयल को हम रोटी पर अच्छे से फैला देंगे। ऑयल लगाने के बाद अब हम इस रोटी का रोल बना लेंगे। देखो कितनी आसानी से बहुत अच्छे से इसका रोल बन रहा है।
अब इस रोल को हम इस तरीके से घुमा कर बाफले का शेप दे देंगे। इसे प्रेस करेंगे, ये हमारा बाफला कंप्लीट है। है ना बहुत आसान तरीका। आपको मैं एक और तरीका बता रही हूँ। मैंने दो बाल ली थी, बड़ी सी रोटी बेली, थोड़ी सी मोटी रोटी है, इस पर भी ऑयल लगा दिया है। इसका भी हम रोल बना लेंगे और इस रोल को हम दो भागों में डिवाइड कर देंगे तो हमारे दो बाफले एक साथ बन जाएंगे। ये भी बहुत आसान तरीका है। तो बड़ी से बड़ी रोटी बेल के हम तीन चार बाफले भी एक साथ बना सकते हैं। इसको इस तरीके से घुमा कर हम प्रेस करेंगे तो ये बाफला भी बहुत अच्छा बनेगा, लेयर वाला बाफला बनेगा। तो है ना ये तरीका भी आसान। इसी तरीके से हम सारे बाफले बना लेंगे। इसे बाटी बांधना भी बोलते हैं, बाफले बनाना भी बोलते हैं, आप जो भी नाम देना चाहें बोल सकते हैं। सारे बाफले हमें ऐसे ही बनाना है। ये मैंने सारे बाफले बना लिए हैं। अब हम इन बाफलों को बॉईल करेंगे। इस पॉट में मैंने पानी लिया है, पानी को अच्छे से गर्म करना है। गर्म पानी में ही हम बाफले डालेंगे, ठंडे पानी में नहीं। और बाफले डालने के बाद हमें इसे बेलन से या लकड़ी के चम्मच से चलाना है। अगर हम मेटल का चम्मच यूज़ करेंगे तो ये बाफले टूट सकते हैं क्योंकि बहुत सॉफ्ट हैं। तो हम लकड़ी का चम्मच यूज़ करेंगे। लकड़ी का चम्मच ना हो तो बेलन से चलाएं ताकि नीचे चिपके नहीं। अगर चाला नहीं लगाएंगे तो ये नीचे चिपक जाएंगे। तो बीच बीच में चलाते रहिए, पाँच सात मिनट में ये बाफले अच्छे से बॉईल हो जाएंगे। बाफले जब बॉईल हो जाते हैं तो ये ऊपर नज़र आते हैं, ऊपर नज़र आ रहे हैं। ये बाफले अच्छे से बॉईल हो गए हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे, सारे बाफले निकाल लेंगे हम इसी तरीके से। इन बॉईल बाफलों को हमें एक बड़ी सी प्लेट में फैला कर रखना है ताकि थोड़े से ड्राई हो जाए। ये मैंने इन्हें ड्राई भी कर लिया है, लगभग पाँच मिनट लगे हैं। ये मैंने ओवन लिया है, बाटी सेकने वाला ओवन है। इस ओवन को हमें पहले गरम करना है। ये ओवन गरम हो गया है। अब हम इन बाफलों को इस ओवन में सेकेंगे। इस तरीके से हमें बाफलों को जमा देना है और अब हम इसे ढक देंगे। लगभग एक मिनट बाद हम इसे देखेंगे। एक मिनट के बाद हम इन बाफलों को टर्न कर देंगे।
सारे बाफले मैंने टर्न कर दिए हैं। अब वापस से हम इसे ढक देंगे और एक डेढ़ मिनट के डिफरेंस से हम इसे देखते रहेंगे। जो बाफले सीख जाएंगे उन्हें हम निकाल देंगे। सभी को चेक करना है। हमें दोनों तरफ से बाफलों का ये कलर चाहिए। लगभग पाँच मिनट में इंशाल्लाह हमारे सारे बाफले सीख जाएंगे। ये हम देख रहे हैं माशाल्लाह क्या कलर आया है। सारे बाफले हमारे बहुत अच्छे से सीख चुके हैं। हमें इन्हें इतना ही सेकना है क्योंकि हम इसे अभी फ्राई भी करेंगे। ये सारे बाफले हमारे सीख चुके हैं। इन्हें फ्राई करने से पहले हम दाल को तड़का लगाएंगे। मैंने एक पैन में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल लिया है और ये जीरा, सौंफ और राई फ्राई करेंगे। राई, जीरा, सौंफ अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसमें साबुत लाल मिर्ची डाल रही हूँ। एक प्याज ली है और थोड़ा सा कड़ी पत्ता, प्याज को फाइन चॉप किया है। हमें प्याज को अच्छे से ब्राउन होने तक फ्राई करना है। गरम ऑयल में अगर प्याज डालें तो बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। माशाल्लाह हमारी प्याज भी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब हम इस तड़के को दाल में डाल देंगे और थोड़ी सी हींग डाल रही हूँ मैं। अब हम इस दाल में डालेंगे बारीक कटा हरा धनिया। धनिया को कट करने से पहले अच्छे से वॉश कर लें। दाल हमारी कंप्लीट है। अब बाटी को फ्राई करेंगे। ये मैंने घी लिया है। बाटी को हल्का सा हम दबाएंगे और अब हम इसे फ्राई करेंगे। बाफले को बाटी भी बोला जाता है। सभी बाफले इस तरीके से दबा कर ही हमें फ्राई करना है ताकि अंदर तक इसमें घी जाए। और हमें इस तरीके से इसका कलर चेंज होने तक इसे फ्राई करना। बहुत क्रिस्पी क्रिस्पी Soft Soft हमारे बाफले बनते हैं। आप ज़रूर ट्राई करें, बहुत टेस्टी डिश है। तो Aaysha Ka Kitchen में तो दाल bafle बन चुके हैं। आपके किचन में कब बन रहे हैं? ये बाफला बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। सारे बाफले हम ऐसे ही फ्राई करेंगे। मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी है कमेंट्स ज़रूर करें और आप ट्राई करें। आपके घर में भी ये डिश सभी को अच्छी लगेगी। इजी रेसिपी है, टेस्टी डिश है, तो ट्राई करना तो बनता है ना। सारे बाफले मैं फ्राई कर चुकी हूँ। ये सारे बाफले फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें सर्व करेंगे। देखो माशाल्लाह कितने सॉफ्ट बने हैं। Thanks for watching my video. अल्लाह हाफिज़।